हाय फ्रेंड्स, मैं रेकी ग्रैंड मास्टर और ANGEL HEALER आप सभी का एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत कर रही हूँ। याददाश्त कैसे बढ़ाएं, ये उन लोगों के लिए है जो रेकी से जुड़े हुए हैं और वो याददाश्त अपनी बढ़ाना चाहते हैं। वो जल्दी जल्दी भूल जाते हैं कि उन्हें क्या करना है, या जो बच्चे पढ़ाई तो कर रहे हैं पर उन्हें याद नहीं रहता। ये जो मैं तरीका बता रही हूँ ये उनके माँ-बाप हैं, जिससे आप देखेंगे अगर आप धीरे-धीरे आप इस्तेमाल करेंगे तो बच्चे की याददाश्त में काफ़ी इम्प्रूवमेंट आएगा। इसके लिए हम एक विशेष सिंबल जो कि सेकंड लेवल में जब आप लोग आ जाते हैं तो आप सभी को मिलता है, जिसका नाम है sei hei ki. जो लोग रेकी से जुड़े हैं वो निश्चित तौर से इस सिंबल से जुड़े होंगे और इसकी वाइब्रेशन को जानते होंगे। अगर मैं सही बोलूं तो मौखिक रूप से ये सिंबल भावनाओं पे और मानसिक लेवल पर काम करता है। इसका एक विशेष उपचार है जो मैं आज आपको तरीका बताऊंगी, समझाऊंगी। आप लोग सभी इस सिंबल को सामने देख भी रहे होंगे कि कैसे बनता है। आपको इसी प्रकार से ये सिंबल बनाना है और इसकी क्या साइकिक क्या तरीका है, आज वो तरीका भी मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले आप रेकी से जुड़े हुए हैं, कैसे आवाहन करना है आप सभी को पता है क्योंकि आप सेकंड लेवल में आ चुके हैं। आप कॉल कर लें, आप चाहें तो ज़ोर ज़ोर से तीन बार आप रेकी का आवाहन कर सकते हैं, आप चाहें तो मन में तीन बार जप करके भी कर सकते हैं। आपका चरित्र जब आवाहन कर रहे हैं तो बहुत क्लियर होना चाहिए। फिर अपने चारों तरफ चौकोरे बना लीजिए और एक आभा मंडल अपने चारों तरफ तैयार कर लीजिए। आप जिस बच्चे के लिए या जिस व्यक्ति के लिए कर रहे हैं या जिसके लिए भी कर रहे हैं, आप यही आप सोचें कि उसके चारों तरफ भी चौकोरे से एक चारों तरफ आभा मंडल बन गई है। अब आपको ये सोचना है कि अब आपको क्या करना है आगे। आप जिसको दे रहे हैं उसकी बात सोचनी है, वो भूल जाता है या उसकी भावनाएं, मानसिकता सही नहीं है या उसको कोई ऐसी शारीरिक दिक्कत है जिसके कारण उसके दिमाग पे असर आ रहा है। वो विचार करते हुए आपको सबसे पहले उसने क्राउन चक्रा पे चौकुरे बना लेना है। चौकुरे अब आपका बन चुका है आपके क्राउन चक्रा पे। अब आपको यहाँ पे sei hei ki बनाना है और जो भी दिक्कत है वो सोचते हुए कि sei hei ki उसे पूर्ण शक्ति दे रहा है, सोचते हुए आप 10 मिनट तक उसके क्राउन चक्रा में या 5 मिनट तक जितनी भी आप में सामर्थ्य है आप उतनी बातों को सोचेंगे। जो भी भावनाएं आपको रखनी है यहाँ पे सोचते हुए आप अंत में उसको शक्ति देंगे।
sei hei ki की शक्ति आपकी भावनाओं पे, क्राउन चक्रा पे और आज्ञा चक्र पे भी सेम प्रोसेस आप फॉलो करेंगे, चौकोरे बनाएंगे और sei hei ki से शक्ति देंगे। और जो भी उसकी दिक्कतें हैं उसको सोचते हुए आप उसकी नकारात्मक ऊर्जाएं उसके वातावरण से, उसके शरीर के अंदर से, उसके क्राउन चक्रा से, उसके थर्ड आई चक्रा से आप निकालते हुए वहाँ पे आप दिव्य शक्तियों का आवाहन करेंगे। और ये आवाहन आप जोर से भी कर सकते हैं जो रेकी के सेकंड जो लेवल में पहुंच चुके हैं। आमतौर से भावनाएं आपको ये भी जाननी है, कोई आपके मन के अंदर से तो नहीं जुड़ी हैं जो आपको ये धीरे धीरे आपको समस्याएं आ रही हैं। समस्या को ठीक करते हुए मानसिकता से और भावनाओं से या क्रोध के कारण या उदासीन या कोई आपसे गलत बोलता है या आपको कोई गलत आदत है, चाहे वो शराब की हो चाहे नशीली आदतें हों, उस व्यक्ति के अंदर हैं, तो वो सारी बातें सोचते हुए आपको वो शक्ति उसके क्राउन चक्रा और थर्ड आई चक्रा से निकालते हुए एक sei hei ki की एक दिव्य प्रकाश आपको उसके अंदर डालना है कि वो दिव्य प्रकाश आ रहा है और वो ठीक हो रहा है। चारों तरफ चौकुरे जो बना हुआ है वो भी आपको महसूस करना है। अचानक दर्द हो गया तब भी आपको उस दर्द को सोचते हुए पाँच से दस मिनट तक अपने दोनों हाथों को एक आगे हाथ एक पीछे रख लीजिए और अपनी शक्ति sei hei ki की शक्ति वहाँ डालिए। आप देखेंगे उपचार होना शुरू हो जाएगा। नियमित अभ्यास, मैं एक दिन में नहीं कहूँगी, नियमित अभ्यास आपको रखना पड़ेगा, पॉजिटिव वाइब्रेशन रखनी पड़ेगी और धीरे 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 अगर माइग्रेन का भी जिसको व्यक्ति को पेन है तीन महीने के अंदर अगर वो अभ्यास रखेगा तो आप देखेंगे उसमें भी इम्प्रूवमेंट आ जाएगा। पॉजिटिव थिंकिंग रखनी है और डालना है। कोई भी ऐसी आदत जो कि भावनाओं से जुड़ी है वो हम sei hei ki से निकालते हैं और अंत में अपने इष्ट, अपने भगवान को आपको धन्यवाद अवश्य देना है और धन्यवाद देते ही आपको रेकी का कनेक्शन ख़त्म करना है, जिसके लिए भी मैं एक वीडियो बना चुकी हूँ, कनेक्शन आप क्यों हटाएंगे, क्या ज़रूरी होता है। और ये अभ्यास आप दो बार, तीन बार, एक बार, जैसा आपको जिस समय आपको समय मिले आप कीजिए। चौकोरे बनाइए अपने चारों तरफ, आभा मंडल क्लीन कीजिए। आप अपने घर के चारों तरफ चौकोरे बनाइए, आभा मंडल क्लीन कीजिए और sei hei ki का अभ्यास अपने शरीर पे अपने चारों तरफ रखिए। आज मैंने कोशिश की है कि आपको किस तरीके से जो लोग भूल जाते हैं, जो लोगों के अंदर सोचने की मौलिक शक्तियाँ नहीं होती, जो बच्चे पढ़ाई करते हैं और जल्दी जल्दी भूल जाते हैं, उनके लिए मैंने छोटा सा।